Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो देखिए, मैं आपका दोस्त अभय आज आप लोगों के साथ लेकर आए हैं वीडियो जिसमें आज हम देखने वाले हैं जो भी दिल्ली यूनिवर्सिटी के Semester 1 के अंदर स्टूडेंट हैं बीकॉम ऑनर्स कोर्स के, उन सभी के पास एक सब्जेक्ट है मैनेजमेंट प्रिंसिपल एंड एप्लीकेशन। तो मैं आज आप लोगों के साथ उसकी लेकर आया हूँ यूनिट नंबर 4, जो कि एक बहुत छोटी सी यूनिट है जिसका नाम है डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। उसकी एक One Shot Revision वीडियो, जिस वीडियो में मैं आपको इसके सारे कंसेप्ट बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा, क्योंकि ज़्यादा कंसेप्ट इसमें आपका है नहीं, जितना आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट कंटेंट है सिर्फ उतना ही कंटेंट मैंने कवर करा है जो जिसमें से आपके एग्जाम में से क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए बिना देर के शुरू करेंगे हम अपनी आज की वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना करा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। इसके जो नोट्स हैं वो पहले से ही टेलीग्राम चैनल पर अपलोड हो रखे हैं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आप यूट्यूब चैनल का अबाउट सेक्शन या कम्युनिटी पोस्ट में देखिए, वहां पर आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो।
कंट्रोलिंग क्या होता है? It is a process which check performance against standard. जो भी हमने स्टैंडर्ड सेट करे थे उसके अगेंस्ट परफॉर्मेंस को मेजर करना हमारा कहलाता है controlling. It make sure that organisation goal and objective are meet. ये क्या चेक करता है कि जो हमारा प्लान ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव है वो अचीव हो रहा है या नहीं हो रहा है। This function is performed in all type of organisation whether commercial और नॉन कमर्शियल। ये सभी ऑर्गेनाइजेशन में परफॉर्म किया जाता है, चाहे कोई कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन हो चाहे कोई नॉन कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन हो। It compare actual performance with pre determined standard. ये क्या करता है, एक्चुअल परफॉर्मेंस को पहले से जो डिसाइड स्टैंडर्ड होते हैं उनके साथ कंपेयर करता है, डेविएशन फाइंड करता है और उस डेविएशन को करेक्ट करने के लिए करेक्टिव मेजर्स लेता है। अब आएगा कैरेक्टरिस्टिक्स। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होती हैं, तो ये कंटिन्यूस प्रोसेस होता है, कंट्रोलिंग का प्रोसेस हरदम चलता रहता है, हरदम कंट्रोलिंग की जरूरत पड़ती है ऑर्गेनाइजेशन में। सेकंड है फॉरवर्ड लुकिंग। ये किस चीज़ में हेल्प करता है, आगे देखने में हमें चीज़ों को हेल्प करना है कि हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वो अचीव हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, वो कंट्रोलिंग की वजह से हमें पता लग पाता है। थर्ड है एक्शन ओरिएंटेड। एक्शन ओरिएंटेड होता है, ये टाइमली एक्शन को करने में हेल्प करता है और वेस्टेज ऑफ टाइम को मिनिमाइज करता है। बेस्ड ऑन प्लानिंग, जो कंट्रोलिंग है वो प्लानिंग पर ही बेस होता है। फिफ्थ है परवेजिव, हर टाइप की ऑर्गेनाइजेशन में इसकी जरूरत पड़ती है। सिग्निफिकेंट क्या है कंट्रोलिंग के, तो controlling guide management in achieving pre determined goal. Controlling guide करता है मैनेजमेंट को जो पहले से गोल डिसाइड कर रखे हैं उन्हें अचीव करने में। सेकंड है controlling find out whether performance is carried out in accordance with plan. ये फाइंड करता है कि क्या जो प्लानिंग के अकॉर्डिंग परफॉर्मेंस हो रही है या नहीं हो रही। थर्ड है controlling help superior to evaluate performance. Controlling help करता है सुपीरियर की परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करने में। फोर्थ है it help in finding and deviation existing in organisation. ये किस चीज़ में हेल्प करता है, ढूंढने में डेविएशन जो कि ऑर्गेनाइजेशन में एग्जिस्ट कर रही हैं। फिफ्थ है it bring back management on planning. और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्टेप फिर आता है वो दोबारा से प्लानिंग स्टार्ट हो जाती है। सिक्स्थ है it help in judging accuracy of standard. Standard की एक्यूरेसी जज करने में ये हेल्प करता है, जो भी चीज़ हम बना रहे हैं उसकी एक्यूरेसी क्या है। सेवन्थ है it ensure effective and efficient use of all resources. और सभी रिसोर्सेज का इफेक्टिव और एफिशिएंट यूज होता है।
प्रोसेस है कंट्रोलिंग का। कंट्रोलिंग के प्रोसेस में चार स्टेप होते हैं। स्टेबलाइजिंग ऑफ स्टैंडर्ड मतलब जो हमें अचीव करना है वो स्टेबलाइज करने हैं ऑब्जेक्टिव। सेकंड है मेजरमेंट ऑफ परफॉर्मेंस, उसके बाद जो एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस है उसे मेजर करना है। Third comparison of performance against standard, उसके बाद जो परफॉर्म कर रहे हैं एम्प्लॉय उसको स्टैंडर्ड जो हमें अचीव करना है उसके साथ मेजर किया जाता है। एंड फोर्थ है करेक्शन ऑफ डेविएशन, और डेविएशन को करेक्ट किया जाता है उसके बाद अगर जो भी डेविएशन होती है। ठीक है, ये हो गया आपका कंप्लीट कंट्रोलिंग का प्रोसेस।
तो देखिए दोस्तों, इसी के साथ आपकी unit number four directing and controlling cover हो जाती है। ये सिर्फ इतनी सी यूनिट थी, इतना ही कंटेंट आपके एग्जाम के लिए रिलेवेंट है, इससे ज़्यादा आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। मे बी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.